तो आज मैं यहां पर स्टार्ट कर रहा हूं पैरलल रेजमेंट सर्किट ठीक है या फिर रिजेक्टर सर्किट भी इसको कहते हैं इससे पहले हमने सीरीज यह जो सर्किट पढ़ा था उसको असेक्टर सर्किट कहते थे और इसको हम रिजेक्टर सर्किट या फिल्टर सर्किट भी कहते हैं, तो ऐसा क्यों कहते हैं और जाद क्या करता है उसके बारे में हम यह आप चुछी करेंगे, तो पहला है जब लगा लिया, यह हमारे पास ऐसे हमने दिया, E of sin omega E, ठीक है, तो E of sin omega E, मैं led कर लेता हूं, कि मेरे पार्ज जो इह वह किदर है तो यहां से current जाएगा I वह दो पार्ट में दिवाइड हो जाएगा एंडेक्टर में से il और capacitor में से ic जाएगा तो यह जो il होगा यह किसके एकवल था capacitor containing AC circuit only और inductor containing ac circuit only वह हम कर चुके हैं तो वहां से आपको याद हो रहा हुगा कि जो i0 है वो i0 था, i0 is able to sin omega t and कितना इंडेक्टर में जो current था वो क्या करता, lag कर रहा था, ठीक है, तो अगर मैं इसका resultant बना रहा हूँ तो e अगर मैंने omega t यह इंदर पर इंदर apply किया हुआ है, तो इससे 90 degree पीछे हमारे पास कौन था, il था, तो क्या हो जाएगा यह, omega t minus k pi by 2, ठीक है, यह था हमारे पास omega t minus k pi by 2, इसको मैं थोड़ा सा आगे solve कर लेता हूँ, तो यह मेरे पास आ जाएगा, il is equal to, this is e0 upon xl, ohms law से i0 की value क्या थी, voltage upon resistance of inductor, और देखो, यहाँ पर मैं minus बाहर ले रहा हूँ, तो यह मेरे पास बन जाएगा, sin pi by 2 minus का omega t, और pi by 2 minus omega t पर sin cos में चेंड हो जाता है, तो il रिखा जाएगा, minus के e0 upon xl, cos omega t, यह मेरे पास il निकल करा लिया, ऐसे अगर मैं ic निकालता हूँ, बच्चों, तो ic मेरे पास हो जाएगा, e0 upon xc, और यह होगा sin pi by 2 plus omega t, यानि हमने देखा था कि कैपेस्टर में जो current था, वो lead कर रहा था, और inductor में voltage से नीचे हो गया, और capacitor में lead करेगा, तो कहां पहुचेगा, बच्चों, इधर पहुचेगा, तो यहां पर current हो जाएगा, कितना, ic, और ic की value कितनी आई थी, यह आई थी, वो हमने यहां पर लिख लिया, उसको solve करेंगे, तो यह मेरे पास हो जाएगा, e0 upon xc, और यह cost में change हो जाएगा, cost omega t, यहां से अगर मैं देखता हूँ, बच्चों की total current, जो total current है, i, वो हमारा is equal to है, xl plus x, il plus ic के equal, यहां से दो part divided हुआ, il plus ic के equal होगा, तो यहां से current की value put कर लेते है, i is equal to il, l, तो il केतना है, बच्चों, minus e0 upon xl, cost omega t, and plus e0 upon xc, cost omega t, तो जो common है, वो common लेते हैं, देखो, e0 and cost omega t, दोनों से common है, यहां भी e0 cost omega t, यहां भी e0 cost omega t, यहां भी e0 cost omega t, तो यहां पर क्या बच्चे का, 1 upon xc minus 1 upon xl, यह minus का 1 upon xl, इसको मैंने पहले लेख दिया, 1 upon xc, okay, now आगे, i is equal to e0, cost omega t, xc की जो value है, ठीक है, xc की value हो क्या थी, 1 upon omega c, तो वहां से अगर 1 upon xc की value निकालेंगे, तो यह हो जाएगा omega c, और यह हो जाएगा 1 upon xl की value, omega l, तो यह मेरे पास resultant current आगया, इस circuit में, अब मैं बात करता हूँ कि यह, जो current है, वो 0 कब होगा, i will be 0, 0 कब होगा बच्चो, when omega c is equal to 1 upon omega हो जाएग, ठीक है, तो यहां पर हम लिख सकते हैं कि, when omega c is equal to, omega c is equal to 1 upon omega l हो जाएग, मैं कह सकता हूँ, omega is equal to आजाएगा, बच्चो, यहां से solve करके, वही 1 upon root l c, ठीक है, और अगर मैं frequency निकालूँगा, तो वही आजाएगा, 2 pi root l upon c, जो series combination में आए था, और यह हमारे पास है बच्चो, resonance frequency, या natural frequency, series resonance circuit में और paddler resonance circuit में क्या difference है, series resonance circuit में जो current मुझे मिल रहा था बच्चो, ठीक है, वो maximum मिल रहा था, इसी resonance frequency पर, लेकिन parallel resonance circuit में ये current मुझे मिल रहा है, zero, इसी resonance frequency पर, इसी frequency पर, यानि वहाँ पर, जो, जैसे हमने decide कर लिए कि ये हमारे पास resonance frequency है, अब आपको पता atmosphere में बहुत सारी frequencies घुम रही हैं, हमने नोग को घुमाया, घुमा के हमने देखा कि इसकी resonance frequency सेट हो गई, आप जो atmosphere में जो भी उसकी frequency होगी, वो match हो जाएगी, और resonance होगा, resonance होने की वज़े से current maximum हो जाएगा, ठीक है, अब इसको receptor circuit क्यों कहते हैं, कि जैसे resonance frequency होगी, और जो उस range की frequency होगी, कि उसको यह accept नहीं करेगा, current क्या हो जाएगा, बच्चो अब 0 हो जाएगा, सीरीज रेजरों सर्कीन में current maximum हो रहा था, resonance frequency पर यहाँ पर क्या हो रहा है, 0, यानि हमने एक frequency सेट कर दी, इस frequency की atmosphere में जो भी frequency होगी, ठीक है, वो देखेगा कि frequency match के रिए resonance होगा, यानि यह totally क्या कर देगा, बच्चो उसको reject कर देगा, इसलिए इसको receptor circuit भी कहा जाता है, और filter circuit भी कहा जाता है, क्योंकि उस frequency को यह accept नहीं करेगा, ओके चल्द, यहाँ पर इक question और देख लेते हैं, एक छोटा सा numerical और देख लेते हैं, पर एक एक एपिटर लगा हुआ है बच्चो इसका A2, यहाँ पर भी एक एमिटर लगा हुआ है A1 और यहाँ पर भी एमिटर लगा हुआ है, कितना लगा वह बच्चों, A3 कहता है कि यह जो AmHA ter है वह read कर रहा है, 1.6 Ampere यह Am Lehramard тогда 1.4 Ampere तो A3 कितना read करेगा तो whilst C ठीक है, तो कि जनर्र सा माइड में यह आता है कि यहां से आई जा रहा है आई किसके एकवल है एकसेल प्लस प्लस एकसी के एकवल है ठीक है तो दोनों क्या हो जाएंगे एड पहेंगे 0.4 प्लस 1.6 या तू अपेरा जाएगा लेकिन नहीं देखो बच्चो अभी हमें देखा था अगर वोल्टेज इतार है तो यह दोनों करंट एक दूसरे के अपोजिट डारेक्शन में हैं तो जो ए माइनस के आइसी क्योंकि यह दोनों अपोजिट डारेक्शन में हैं तो यह जो एमिटर करेंट मेजर करेगा वो मेजर करेगा बच्चो आइएल यानि 1.6 माइनस का 0.4 यानि 1.2 अपेर नोट करेगा तो इस सर्किट में यह ध्यान टापना जलूरी है क्योंकि फेज क्या हो होते हैं इनकी अपोजिट डारेक्शन में